दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल गुरुजी जीवन ज्ञान पर। एक कप चाय बराबर दवाई आपको लेनी है और इसका सेवन लगातार एक महीने तक करना है। चाहे किसी भी या किसी भी प्रकार की शराब की लत आपको हो या किसी भी प्रकार की शराब की समस्या से आप परेशान हैं तो वो आपकी छूटना तय है। बशर्ते आप वीडियो को पूरा देखें, वीडियो के कंटेंट को पूरा देखें। होता क्या है, अक्सर लोग वीडियो देखना शुरू करते हैं, शुरुआत की वीडियो देखते हैं, उसके बाद उन्हें लगता है कि नुस्खा हम समझ गए हैं और उसके बाद वो आयुर्वेदिक नुस्खों को बहुत हल्के में लेते हैं और उन्हें बिना यानी कि अधूरी जानकारी से करने की कोशिश करते हैं, जो उनके लिए बिल्कुल भी कारगर साबित नहीं हो पाती। आपको पूरा नुस्खा देखना है और किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है वो भी आप इस वीडियो में देखें। दोस्तों, जो व्यक्ति शराब पीता है, धूम्रपान करता है या फिर बीड़ी सिगरेट का सेवन करता है, उसे पता ही नहीं होता कि कैसे धीरे धीरे उसके पूरे शरीर में जहर यानी कि निकोटीन फैल जाता है। उसकी ब्लड सेल्स उसके खून के हर एक कतरे में नशा लेने की तलब उठने लगती है और वो फिर नशे की ओर आकर्षित होता है। ऐसे व्यक्ति को जो बीड़ी तम्बाकू की लत या धूम्रपान की आदत छुड़ाना चाहता है, उसे 100 ग्राम अजवाइन और 100 ग्राम सौंफ लेकर दोनों को साफ कर लेनी है। उसमें 60 ग्राम काला नमक मिलाकर इन तीनों को पीस लेना है। इसके बाद इस मिश्रण में दो नींबू का रस मिलाकर इसे 24 घंटे के लिए रख दें। आपको ध्यान रखना है मैंने क्या बोला, 100 ग्राम अजवाइन और 100 ग्राम सौंफ लेकर दोनों को खूब साफ कर लें। 60 ग्राम काला नमक मिलाकर इन तीनों को पीस लें। इसके बाद इस मिश्रण में दो नींबू मिला दें और रात भर के लिए इसे रख दें। दूसरे दिन सुबह इस मिश्रण को तवे पर धीमी आंच पर सुखाकर साफ शीशी में भरकर रख लें अथवा गर्म पानी का छींटा देकर चने के बराबर गोलियां भी आप बना सकते हैं। ये दवा आपकी तैयार हो गई। इसका सेवन कर कब करना है, कैसे करना है, जब भी धूम्रपान या तम्बाकू की इच्छा तलब उठे तब थोड़ा सा चूर्ण लेकर मुंह में डालकर चबाएं अथवा बीड़ी तम्बाकू की इच्छा जगने पर एक एक गोली चार पाँच दिन तक चूसें। कुछ दिन लगातार करने से आपकी पूरी तरीके से नशे की आदत यानी कि बीड़ी तम्बाकू की आदत छूट जाएगी। अब मैंने कहा है कि इसमें दारू की दवा भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो शराब की दवा छुड़वाने के लिए आपको सेव फल का रस बार बार पीना है तथा भोजन के साथ सेवफल खाने से अर्थात सेवफल का अधिक प्रयोग करने से शराब की आदत छूट जाती है। इसके साथ साथ एक और विधि कर सकते हैं, उबले हुए सेवफल को यदि दिन में तीन चार बार सेवन किया जाए तो कुछ ही दिनों में शराबियों की शराब पीने की आदत छूट जाती है और प्रत्येक नशीली चीज से घृणा हो जाती है। अब जो चाय का कप मैंने बनाया है, इस दवाई को कैसे तैयार करना है, नई देसी अजवाइन 500 ग्राम लेकर उसे जो कूट कर रख लें। उसमें 8 किलो यानी कि 16 ग्राम पानी में 48 घंटे तक किसी मिट्टी या शीशे या कलई के बर्तन में भीगने दें। बाद में धीमी धीमी आंच पर पकाएं। चौथा हिस्सा पानी बच जाने पर आग से उतार लें और दूसरे दिन मसल कर छान कर बोतल में भर लें। जब भी शराब पीने की तलब लगे तो पाँच चार या पाँच चम्मच उस पानी को पी लें जो इस प्रकार का रहेगा। इसे तीन चार सप्ताह करने से शराब पीने की आदत छूट जाया करती है। तो I hope, आशा करता हूँ कि आपके लिए ज़रूर फायदेमंद होगी। आप इसी और वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनलों को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी खुश रहें, मस्त रहें। लव यू ऑल. बहुत सारा प्यार आप सभी को।